असलाम अलेकुम विवस कैसे हैं आप लोग आज हम बनाएंगे ओर्स केक जो की बहुत ही हिल्दी होता है तो लीजिए हमारा केक बन के तयार हो गया है चलें इंग्रीडियन्स देख लेते हैं फटाफर से सिर्फ चार चीजों से हमने बनाया है केक हमने कोको पाउडर लिया है वन फॉर्थ कप और हाफ कप हमने वोट्स लिया है और बारिक पॉडर बना लिया है इसे हमने मिक्सी जार में और एक बतर में हमने ट्रांसफर कर दिया है अब इसमें हाफ स्पून इसमें हम बैकिंग पॉडर एड़ करेंगे और वन फॉर्थ स्पून हम इसमें बैकिंग स कि ये 4 टेबल इस्पोन दही हमारा इसमें एड़ हो चुका है है अब इसमें हम डालेंगे हनी ओभी 4 टेबल इस्पोन डालेंगे क्योंकि इसमें शुगर बगारा का यूज हम नहीं करेंगें बनाना है इसलिए हम इसमें मिठे की जगाँ शहेद यूज dram रहे हैं अब इसमें हम 4 टेबर इस्पून मिल्क डालेंगे यह रूम टेंपरेचर पर है बिल्कुल ठंडा भी नहीं है नहीं ग्रम है अब सारे को अच्छे से मिक्स कर देंगे सारे इंगिरिडियन्स को अब यह थोड़ा सा हमें ड्राय लग रहा था इसमें बन टेबर इस्पून मिल्क और राइट किया हमने अब इसको अच्छे से एक बार फिर मिक्स कर लेंगे और एक बरतन में मैंने थोड़ा सा आयल लगाया है घी कुछ भी आप लगाया है और इसके उपर से थोड़ा सा अब लगा सकते हैं अब इसमें बेटर अपना इसमें ट्रांसफर कर लेंगे इसे में हमें केक बनाना है इसलिए हम इसमें ट्रांसफर कर लेंगे और उधर एक तरफ हमने कराही भी रख दी है गैस पर और वह भी आपको दिखा देते हैं गैस पर हमने कराही रखे उसके अं तो यह थोड़े से ड्राइफ रूट हमने डाल दी है अपने मन पसंद ड्राइफ रूट आप डाल सकते हैं देखिए अभी तयार नहीं हुआ तो भी कितना यमी दिख रहा है तो चले अब अपने केक को हम कराही में अच्छे से स्टीम हो चुकी है तो हमने रख दिया है इसको 35 मिनट तक इसी तरह हम छोड़ देंगे 35 मिनट के बाद ये देखें कितना अच्छे से केक डबल हो चुका है फूल कर अब इसको एक तूद्पिक की मदद से हम चेक कर लेते हैं देखिए हमारी तूद्पिक बिलकुल साफ है इसका मतलब हमारा यमी हेल्दी टेस्टी केक ब पसंद आई है ये हेल्दी केक की रेशपी आप ज़रूर अपने फैमली और दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और नहीं नहीं रेशपी हमारे चैनल पर मौजूद है आप चैनल का विजिट करें दौा ह मियाद रखें लाइक करना हर्गेज नहीं बोले तो नहीं आल्ला हाफीज